है कि मुसलमान चार बीवियाँ रखते हैं और चालीस बच्चे पैदा करते हैं। ये भ्रम कैसे फैलाया गया है? नियंत्रण कानून आएगा तो फिर ये भ्रम भी दूर हो जाएगा। ये आना चाहिए क्योंकि मुस्लिम जो है वो ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं। Mohan Bhagwat का इस तरीके का बयान देना कि ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाला जानवर है, ये ये बेहद निंदनीय है और Mohan Bhagwat जी को इस तरीके के बयान नहीं देना चाहिए।
कंपेयर कर रहे हैं।
माओ बहनों को भी आप आप शर्मिंदा कर रहे हैं और मैं ये समझती हूँ कि दो से तीन बच्चे पैदा करना कोई जुर्म नहीं है और यादव के कितने बच्चे हैं? तकरीबन दस भ्रम फैलाया जाता है, खास करके मुस्लिम आबादी को टारगेट करने के लिए। तो ये आ, मैं समझती हूँ निंदनीय है।
अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के advocate arfa khanam हमारे साथ मौजूद हैं। yogi adityanath जिस तरीके से जन जनसंख्या नियंत्रण कानून लेकर आ रहे हैं, उसी पे Mohan Bhagwat कह रहे हैं जो मुसलमान हैं उन्हीं की वजह से जो है जनसंख्या बढ़ रही है। किस तरह से देखते हैं मैम इस बयान?
देखिए, जनसंख्या जनसंख्या नियंत्रण कानून की तो बात बहुत वक्त से हम सुन रहे हैं, तो ले आए, कोई तकलीफ नहीं है, हम स्वागत करते हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून का, क्योंकि अक्सर ये भ्रम फैलाया जाता है कि मुसलमान चार बीवियाँ रखते हैं और चालीस बच्चे पैदा करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये कौन कहता है? ये ये भ्रम कैसे फैलाया गया है?
हम्म।
तो जाहिर है कि अगर जनसंख्या नियंत्रण कानून आएगा तो फिर ये भ्रम भी दूर हो जाएगा, क्योंकि वर्ष 2022 के अंदर एनएचएसएफएस की रिपोर्ट है, उसके आधार पर अगर देखा जाए तो 83 प्रतिशत जो बच्चे हैं वो हिंदू, दो से तीन बच्चे जो हैं वो हिंदू पैदा करते हैं और दो बच्चों की जो दर है, तेरह प्रतिशत जो मुस्लिम आबादी है वो तेरह प्रतिशत दो बच्चों से ज़्यादा बच्चे नहीं पैदा करते हैं। तो ये इस तरीके के भ्रम फैलाना, और ख़ास तौर पर अगर आप किसी से पूछेंगे कि जनसंख्या नियंत्रण कानून आ रहा है तो उस पर वो कहेंगे कि हाँ ये आना चाहिए क्योंकि मुस्लिम जो है वो ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं। तो इस तरीके के कानून अगर आता है तो हम स्वागत करेंगे और बहुत वक्त से इस पे चर्चा हो रही है। सीएनआरसी लेकर आए, वो भी अभी तक लागू नहीं हुआ। जनसंख्या नियंत्रण कानून अगर लेकर आना चाहते हैं लाइए, लेकिन Mohan Bhagwat का इस तरीके का बयान देना कि ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाला जानवर है ये मुस्लिम
वो सीधा सीधा मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं, उनका कहना है कि जो ज़्यादा बच्चे करते हैं सीधा सीधा मुसलमान जानवरों से टारगेट मतलब कंपेयर कर रहे हैं।
देखिए ये ये बेहद निंदनीय है और Mohan Bhagwat जी को इस तरीके के बयान नहीं देना चाहिए, क्योंकि इस तरीके के बयान से वो तमाम आप माओ बहनों को भी आप आप शर्मिंदा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और मैं ये समझती हूँ कि दो से तीन बच्चे पैदा करना कोई जुर्म नहीं है। और दूसरा ये कि अगर मैं पूछना चाहूँ कि Mohan Bhagwat जी के कितने भाई बहन हैं, yogi adityanath जी कितने भाई बहन हैं, तो शायद पाँच या छः। लालू प्रसाद यादव के कितने बच्चे हैं? तकरीबन दस।
तो आ, मैं समझती हूँ कि ये तमाम जो भ्रम फैलाया जाता है खास करके मुस्लिम आबादी को टारगेट करने के लिए, तो ये आ, मैं समझती हूँ निंदनीय है। और इस तरीके के बयान, चाहे वो yogi adityanath हो, चाहे वो Mohan Bhagwat हो, इस तरीके के बयान नहीं देना चाहिए। जनसंख्या नियंत्रण कानून लाना चाहते हैं, स्वागत करेंगे।
मैम, जिस तरीके से लखनऊ में जो लुलु मॉल है उस पर जो विवाद चल रहा है, नमाज पढ़ने को लेकर विवाद हो गया है, वहीं RSS जो है हनुमान चालीसा पढ़ने की बात कर रही है वहाँ।
देखिए, देश के अंदर तमाम अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, तो अगर नमाज लुलु मॉल के अंदर अगर नमाज अदा हुई है, अगर कोई वहाँ पे किसी तरीके कोई पाठ करना चाहता है तो करे।
हम्म, हम्म।
ये तो मॉल का जो मालिक है वो डिसाइड करेगा, लोग डिसाइड करेंगे वहाँ पर। और जहाँ तक मैं समझती हूँ ये विवाद शायद जुमे के दिन ये शुरू हुआ था, क्योंकि वहाँ पर जुमे का वक्त था और कुछ लोगों ने वहाँ पर मॉल के अंदर नमाज अदा करी, तो इस वजह से ये इशू उठा।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये सम, मैं समझती हूँ कि ये कुछ जो विश्व हिंदू परिषद है, विश्व हिंदू परिषद जिस तरीके से ये बयान दिया कि हम वहाँ पे चंडी पाठ होगा, वहाँ पर हनुमान चालीसा पढ़ा जाएगा, तो मैं समझती हूँ कि देखिए ये एक धर्म को टारगेट करने के लिए सिर्फ इस तरीके की गतिविधियां करना ये उचित नहीं है।
हम्म। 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 मैम, जिस तरीके से डॉलर दिन प्रतिदिन गिर रहा है, अब आप देखें रुपए की तुलना में जो है अस्सी रुपये पहुंच गया है, किस तरह से देखते हैं?
देखिए 80 पार हो गया है। ये सुषमा स्वराज जी, स्वर्गीय सुषमा स्वराज जी कहती थी कि जिस देश का रुपया गिरता है उसकी गरिमा गिर जाती है।
हम्म।
तो आप ये बात करते थे, प्रधानमंत्री जी खुद कहते थे
लेकिन प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जब सत्ता से बाहर थे वो खुद कहते थे कि जिस देश का जो है रुपया गिरता है वहां का प्रधानमंत्री गिरता है, हम्म।
गिरा हुआ होता है, इस तरीके की भाषा का प्रयोग किया था।
हम्म।
तो मैं अब तो आ, रुपया जो है वो 80 पार हो चुका है, तो पूछना चाहती हूँ कि आज एक डॉलर की कीमत 80 है, तो आज क्यों?
हम्म। हम्म।
आज तमाम तरीके के जो वो सत्ता से बाहर जो लोग थे और आज जब सत्ता के अंदर हैं तो आज इस भाषा अलग इस्तेमाल हो रही है। तो देखिए ये सब देश के अंदर तमाम मुद्दे हैं, महंगाई, बेरोजगारी, अर्थव्यवस्था की आप हालत देख लीजिए, जीडीपी देश की क्या हो गई है, लेकिन मुद्दा सिर्फ और सिर्फ धार्मिक सांप्रदायिक देश के अंदर माहौल खराब करने की कोशिश हो रही है बहुत वक्त से।
हम्म।
और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि डेमोक्रेसी के जो चारों स्तंभ हैं आज वो इंडिपेंडेंट नहीं रहे, आज वो भी गुहार लगा रहे हैं, आज वो भी जो इंसाफ देने वाली जो इदारे हैं वो भी सवाल कर रही हैं, वो भी कटघरे में खड़ी हैं, आज वो भी न्याय मांग रही हैं।
इस तरीके से अभी जो पार्लियामेंट से जो शब्द हटाए गए हैं नॉन पार्लियामेंट्री, वो कह रहे हैं कि जो शब्द थे अमर्यादित शब्द हैं, यहाँ पे इन शब्दों का यूज़ नहीं किया जा सकता पार्लियामेंट में, किस तरह से?
देखिए ये वो शब्द हैं, वो शब्द हटाए गए हैं जो उन पर बिल्कुल ठीक बैठते हैं।
हम्म, किन पर ठीक बैठते हैं?
गृह जो सत्ता के अंदर अभी जो सरकार है उसके ऊपर अब ये मुझे बताइए ना कि जुमला जीवी किसने कहा था, आंदोलन जीवी किसने कहा था?
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर इस तरीके के शब्द अगर असंसदीय हैं और संसद से में तो अब तमाम जो सांसद हैं उनको ये कहा गया है कि आप संसद परिसर के अंदर आप किसी भी तरीके का प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं, तो ये भी कहा गया है।
हम्म। हम्म।
तो देखिए जितने भी शब्द हैं वो तमाम जो शब्द हैं जो मौजूदा सरकार के ऊपर बिल्कुल सटीक बैठता है, क्योंकि ये प्रधानमंत्री जी हैं, जब किसान दहलीज पर बैठा था तो यही प्रधानमंत्री जी हैं वो जो कह रहे थे कि ये आंदोलन जीवी हैं, तो इन आंदोलन आंदोलन जीवी शब्द कहाँ से आया था?
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं पूछना चाहती हूँ जुमला जीवी, जुमला जीवी किसने कहा था? तो गृह मंत्री जी ने जिस तरीके के शब्दों का भ्रष्टाचार जैसे शब्द, अगर इस तरीके के शब्द को ही अगर हटा दिया गया तो फिर चर्चा कैसे होगी? और ये वही शब्द आप देखिएगा, तमाम जो जो शब्द हटाए गए हैं आप उनकी लिस्ट देखिएगा, ये वही शब्द हैं जो बिल्कुल मौजूदा सरकार पर सटीक बैठ रहे हैं, उन्हीं शब्दों को सूची से हटा दिया गया है।
हम्म। मैम, आप रुपए के गिरने की बात कर रही हैं, लेकिन बीजेपी से अगर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि जो रुपया है वो कांग्रेस की सरकार में भी गिर रहा था और अब जो सरकार है मौजूदा सरकार कांग्रेस से बेहतर काम कर रही है।
देखिए, बेहतर तो इस देश के अंदर सिर्फ और सिर्फ ये हो रहा है कि एक विशेष समुदाय को टारगेट किया जा रहा है। देश के अंदर दो अलग कानून चल रहे हैं, मुस्लिम समुदाय के लिए अलग कानून चल रहा है और बाकी और दूसरे समुदाय के लिए अलग कानून है।
हम्म। हम्म।
हमने देखा रोहित रंजन, यही काम हो रहा है देश के अंदर, रोहित रंजन के लिए अलग कानून है, जुबैर के लिए अलग कानून है। तो इस देश के अंदर तो देखिए ये काम हो रहा है। आप बात करते हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून के लिए, तो अच्छा है ना, अगर जनसंख्या नियंत्रण कानून लाएंगे तो अच्छा हो जाएगा कि जो भ्रम है वो दूर होगा।
हम्म।
काम मैं पूछना चाहती हूँ, अग्निवीर आपने बनाकर छोड़ दिए देश के अंदर।
हम्म।
देखिए हम लोग आ, हमेशा ये कहते हैं कि आप इस देश को किस देश से कंपेयर कर रहे हैं।
हम्म।
आज आप ये कहते हैं कि आप चार साल की नौकरी जो है वो सेना की नौकरी वो ठेके पर देंगे और उसके बाद उसको बेरोजगार छोड़ देंगे, तो ये तो देश के अंदर देखिए काम हो रहा है, हम विश्व गुरु बन चुके हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये विश्व गुरु जो कि युवाओं को अब चार साल की सेना पे ठेके पे देने के बाद उनको रिटायर कर रहा है, तो मैं पूछना चाहती हूँ कि आज जो विकास हुआ है, मैं पूछना चाहती हूँ आज जो विकास हुआ है वो विकास क्या हुआ? पंद्रह लाख रुपए जो जुमला था आज किसके अकाउंट के अंदर आया है? पूछना चाहती हूँ दो करोड़ नौकरियां जो देने का वादा किया था प्रधानमंत्री जी ने, आज कितने लोगों को नौकरियां मिली हैं? तो काम मैं पूछना चाहती हूँ वो काम गिनाइए ना, अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाइए ना, काम किया क्या है आपने अभी इन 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 इतने सालों के अंदर आपने अपनी सिर्फ और सिर्फ अपने उद्योगपति मित्रों को फायदा पहुंचाने के अलावा उनको देश से भगाने के अलावा और आपने देश के अंदर किया क्या है इतने सालों के अंदर?
हम्म।
तो देखिए ये आ, सिर्फ और सिर्फ जो असल मुद्दे हैं देश के उससे उसे भटकाने के लिए ऐसे तमाम सांप्रदायिक मुद्दों को उठाया जाता है, लोगों की भावनाओं को आप ये समझिए कि लोगों की भावनाओं से खेला जाता है और खेल करके फिर उनको आप बुलंदशहर की घटना अभी हाल दो दिन पहले हुई है और बुलंदशहर में आप ये देखिए कि लोग आ रहे हैं और गोली मार रहे हैं। उदयपुर के अंदर हमने देखा कि वहाँ पर चाकू मार करके और वहाँ पर जिस तरीके से कन्हैया लाल की हत्या हो गई, तो देश के अंदर बेरोजगारी है, काम नहीं है लोगों के पास, तो फिर कैसे उन युवाओं का आप इस्तेमाल कहाँ कर रहे हैं? उन युवाओं को तो आप अग्निवीर बनाकर छोड़ दे रहे हैं। आप किन देशों से कंपेयर कर रहे हैं? देश की आबादी, आप कहते हैं देश की आबादी बढ़ रही है, आज देश की आबादी बढ़ रही है, तो देश की आबादी पे अंकुश लगाने के लिए आज ये देखिए कि जर्मनी हो, इटली हो, ऐसे तमाम जो देश हैं जहां पर ये जनसंख्या बढ़ाने के लिए, क्योंकि एक बार ये जनसंख्या वृद्धि रुकी तो फिर जर्मनी और इटली जैसे जो देश हैं वो जनसंख्या बढ़ाने के लिए सरकारी छुट्टियां दे रही हैं। तो जो जनसंख्या पहले से ही नियंत्रण है उसको क्या नियंत्रण करना चाहते हैं? ये सिर्फ देश का माहौल खराब करके हिंदू मुसलमान के बीच में जो दीवार खाई आपने बस खड़ी कर दी है ताकि बहस किसी और मुद्दे पर ना हो, सिर्फ और सिर्फ लोगों को यही दिखाई दे कि हिंदू को मुसलमानों से खतरा है, मुसलमानों को हिंदुओं से खतरा है। तो आज देश के अंदर ये जंग जो है वो चल रही है। सिर्फ और सिर्फ हर वक्त महंगाई महंगाई की मार लोग झेल रहे हैं, पेट्रोल डीजल के दाम, घर के अंदर एलपीजी के सिलेंडरों के दाम इस, इस कदर बढ़ गए, लेकिन चर्चा सिर्फ और सिर्फ हिंदू मुसलमान पर हो रही है।